इस simple pendulum is oscillating without damping, एक simple pendulum है वो oscillate कर रहा है और कोई damping नहीं है when the displacement of a bob is less than the maximum, जो displacement है जो bob का वो अपने extreme position और mean position के कहीं बीच में है maximum displacement से कम है its acceleration vector a2 is correctly shown in a figure तो इसमेंसे जो acceleration vector a2 का कोई मतलब नहीं है मतलब एक acceleration vector है वो किस figure में ढंक से diagram बनाया गया है तो आप समझे ज़रा है जैसे माले जब यह oscillate कर रहा है और यह कहीं बीच में आ गया है तो इसके पास दो acceleration होंगे एक तो इसके पास होगा tangential acceleration और since इसने कुछ velocity गेन कर ली है तो इसके पास होगा एक normal acceleration तो अगर मैं किसी एक diagram में बना हूँ जैसे कि इसमें मैं बना के दिखाता हूँ आपको तो एक तो यह mg sin theta होगा tangential acceleration अगर यह angle theta है तो mg sin theta जो होगा वह होगा tangential acceleration और एक इसके पास होगा normal acceleration centipetal acceleration कह सकते है radial acceleration कह सकते है जिसकी value v square by r होती है तो normal depression houti और जो tangential acceleration होगा यह g sin theta के format का होगा अगर यह वाला angle theta है तो huh ting sin theta के format का होगा तो आपका घ्र ृ 맡लेगा वह इन दौनों acceleration का resultant होगा किसी भी direction हो सकता है ठीक यह रहेगा इन दौनों के बीच में तो आपका जो answer बनेगा, वो क्या बनेगा C part इसमें एक चीज़ और समाझ सकते हो, अगर हम बात करें कि अगर यह extreme position पो होता तो answer क्या होता? तो अगर यह extreme position पो होता, तो extreme position पो कोई velocity तो होती नहीं है अगर velocity नहीं है तो V square by R भी नहीं है इसका मतलब कोई normal isolation नहीं है तो extreme position पे सिर्फ और सिर्फ कौन सा isolation होता है tangential isolation g sin theta और अगर यह अपनी mean position पे होता है इस position पे अगर होता है तो उसमें इस position पे velocity maximum होती है velocity को बढ़ाने घटाने वाला कोई नहीं होता है rate of change of velocity एक moment के लिए 0 होता है velocity अपनी maximum value पे होती है तो इस moment पे सिर्फ और सिर्फ normal isolation होता है इस moment पे tangential isolation क्या होता है 0 तो मैं सारी चीज़ें आपको पता देता हूँ अगर ball आपकी extreme position पे है तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ tangential isolation होता है tangential isolation क्या होता है 0 और अगर कहीं बीच में है तो वहाँ पे tangential isolation भी होगा normal isolation भी होगा total isolation उन्हों का resultant बनेगा so your answer is C part a simple pendulum is made of a body which is hollow sphere containing mercury suspended by a means of wire if the little mercury is drained off the period of pendulum will remain क्या रहेगा बढ़ेगा बढ़ेगा कम होगा क्या होगा यह आप से पूछ रहेगा तो एक simple सा setup है समझ दीजी आगे भी याद रहेगा वह आपको जिसी यह एक ball है और इसको मैंने इस तरह से pendulum बना के hank कर दिया तो अगर इसके अंदर यह hollow ball है इसके अंदर mercury पूरा भरा हुआ है completely filled है तो center of mass इसके center पर ही होगा और center से लेकर हिंज तक की जो length होगी यह आपकी effective length बनेगी और time period का formula बनेगा 2 by under root L by G अब अगर इस मैंसे हम थोड़ा सा mercury drain कर दें थोड़ा सा mercury खाली कर दें उपर से यहां से खाली होना शुरू होगा जब mercury खाली करोगे तो होगा क्या इसका center of mass नीचे की तरफ shift करेगा जैसे माले इतना mercury आपने खाली कर दिया इतना mercury रह गया तो इसका center of mass होगा अब center में नहीं होगा उससे थोड़ा नीचे आ जाएगा और जब center of mass थोड़ा नीचे आएगा तो effective length थोड़ा सा बढ़ जाएगी effective length अगर बढ़ेगी थोड़ा सा तो इसका थोड़ा सा time period बढ़ जाएगा तो इसका जो time period होगा वो slightly क्या कर जाएगा इंक्रीज कर जाएगा clear अगर question यह होता है इसमें कि इसमें एक hole कर दिया हमने जिससे दीरे-दीरे करके mercury drain होता जा रहा है तो पहले तो जैसे यह से mercury दीरे-दीरे खाली होगा center of mass नीचे की तरफ आएगा लेकिन आप खुद सोचो अगर यह जब पूरा खाली हो जाएगा completely empty हो जाएगा तो क्या इसका फिर से center of mass उसी center पर नहीं आ जाएगा यहनि center of mass का जो motion होगा वो इस तरह से होगा पहले center of mass नीचे की तरफ आएगा और फिर वापिस जाके उसी point पर वापिस आ जाएगा तो इसका मतलब effective length पहले increase करेगी और फिर वापिस decrease करके अपनी original value गेन कर लेगी इसका मतलब time period पहले increase करेगा फिर decrease करके वापिस से अपनी original value वो गेन कर लेगा यानि initial time period और final time period तो same होगा यहिन बीच में time period पहले बढ़ा हुआ बढ़ेगा और फिर time period वापस से कम होके अगर किसी question में इतना पूछा जाता है कि पूरा पूरा पूछा जाता है तो यह answer बनेगा यहां तो simply यह पूछ रहे हैं कि अगर हमने थोड़ा सा mercury drain कर दिया उसमें से तो time period पर क्या फर्क पड़ेगा तो time period slightly increase कर जाए इसमें क्या है एक simple pendulum है उसकी bob hollow metal sphere है उसका time period T है अगर hollow है तो time period कितना दिया है आपको T फिर हमने क्या क्या उसको sand से बहरा एक case में time period T1 है फिर हमने उसको mercury से बहरा time period T2 है फिर हमने mercury से लेकिन आदा बहरा time period T3 है तो मुझे ऐसा लगता है कि पहले case में center of mass मास एकदम center में होगा दूसरे case में भी center of mass में होगा क्योंकि आपने sense से उसको पूरा बढ़ दिया है और तीसरे case में भी center of mass एकदम center में होगा यानि T, T1 और T2 ये तीनों time period बरावर होंगे लेकिन जब इसमें mercury थोड़ा सा आपने खाली किया है इसका center of mass होड़ा नीचे आ गया हो और center of mass नीचे shift होने के वज़े से length बढ़ गए effective length और effective length की वज़े से time period बढ़ गया जो है वो root to T के बराव हो जाता है और density पूछ रहे है पेंडलम बॉप की density क्या है ठीक है तो air में जो time period होगा T वो होगा 2 पा इंडर रूट L by G ठीक जब आप उसको पेंडलम बॉप को पानी में डिप करोगे तो effective gravity जो है वो कम हो जाई क्योंकि इस पर 22 फोर्स लेगा यह root 2 times T के बरावर है यह किसके बरावर है आपका root 2 T के बरावर है तो अगर दोन equations को डिवाइड कर दें फर्स और सेकिंड दोन equations को अगर हम डिवाइड कर दें तो second upon first इधर तो आजाएगा आपका root 2 और इस तरफ जो आएगा वो आपका आजाएगा 1 upon under root of 1 minus 1 upon relative density बागी सारी चीज़ा मुझे ऐसा लगता है cancel out हो जाएगा तो अगर इसको हम इधर लेके आते हैं तो 1 minus 1 upon relative density जो आएगा वो आपका 1 by 2 के बराबर आ जाएगा तो 1 by relative density जो आपके आएगी वो half के बराबर हो जाएगी तो relative density 2 आ रही है अब relative density होती क्या है वो होती है density of substance upon density of water पानी में डिप किया हमने इसको इसका मतलब substance की density पानी की density की double है पानी की density अगर आप 1 मानोगे तो जिस substance की वो बाप ब पानी है उसकी density क्या हो जाएगी 2 तो यूर आंसर विल भी बी पार इस फियर ओफ रेडियस आर इस कैप और कॉन के मिरर ओफ रेडियस ऑफ करेविचर कैपिटल आर डार इस कैप्ट ऑन थोड़ा सा दिस्प्लेस किया उसकी क्लिरम पोजिशन से और एक्जिक्यूट कर रहा है वह SHM टाइम पिरेड आप से पूछ रहे हैं देखते हैं डाइग्राम उन्होंने दिया है कि नहीं दिया होगा तो हम खुद बना लें इस फियर की रेडियस स्मॉल आर है और जिस हैं हैं हमिस्फेरिकल सर्फेस पर डांस कर रहा है वह कैपिटल आर है तो दिया नहीं तो स्मॉल स्फेरिकल बॉल है जिसकी रेडियस क्या है और मैं स्मॉथ मान लेता हूं इसको और स्मॉथ सर्फेस पर इस तरह से क्या कर रही है यह उसलेट कर रही है तो इसका टाइम पिरेड कितना होगा तो इम्पोर्डन बात यह है कि यह जो बड़ा वाला स्फियर होगा डं length होगी, वो r-r के बराबर होगी, ठीक, क्योंकि यह वाली distance होगी, यहाँ पर यह वाली distance ही is small r होगी, तो अगर center से center तक की distance हम देखेंगे, तो कितनी हो जाए हो r-r, और यह बिलकुत simple pendulum की तरह ही oscillate करेगा, 2.0 root l by g ही इसका answer बनेगा, बस वहाँ पर क्या होता है कि हम इस रसी से बांद देते हैं तो वहाँ जो है वो tension इसको circular motion करा रहा होता है और यहाँ पर क्या होगा surface से लगने वाला normal reaction इसको इस तरह से circular motion कराएगा उसलेट कराएगा बाग इसका formula एकदम सेम रहेगा जो कि simple pendulum का होता है लेकिन लेंद की जगे आप क्या डालोगे तो लेंद की जगे आप डालोगे आप r-r so your time period is 2 pi under root l upon g और l की जगे डालेंगे हम r-r upon g clear जो काम रसी के case में tension कर रहा होता है वो काम इस case में surface से लगने वाला क्या करेगा normal reaction करेगा so your answer is b part two simple pendulum of length 5 meter and 20 meter are given small linear displacement in one direction at the same time they will again be in the phase when the pendulum of the shorter length has completed कितने oscillation complete करेगा उसके वारें बात चल लेगी तो shorter अगर length की बात करें हम तो उसका time period अगर मैंने का t है t is equal to 2 pi under root l by g होता है formula ठीक आराम से देखते जाना आप अगर लेंद की लेंद 5 meter है shorter time पेंडलोम की लेंद 5 meter है उसका time period मैंने का t है तो जो longer है उसकी length 20 meter है चार गुना जाज़ है length है तो time period दुगना हो जाएगा तो shorter का time period अगर t है तो longer वाले का time period टूटी होगा और दौनों को एक साथ अपने एक positive extreme से release किया गया तो question में पूछ रहे है वो दौबारे से same phase में कब आएंगे तो आप समझ यह इसका time period T है और इसका time period 2T है यानि इसको यहां से जाके यहां तक आने में 2T time लगेगा और इसको यहां से यहां तक जाने में T time लगेगा लेकिन 2T time के वाद अगर में सोचेंगों तो 2T time के वाद यह इसी position पर मिलेगा और यह भी 2T time के वाद इसी position पर मिलेगा लेकिन इसने 2 oscillation complete कर लियोंगे एक बाद जाएगा फिर आएगा फिर जाएगा यानि मैं यह कह सकता हूँ कि तब वो दो बारे से सेंग आजाएंगे अगली बार कब से सेंग आएंगे जब शौटर वाला चार उसलेशन कंपलेट कर लेगा तो यह वी डेंट है इसमें कुछ केल्कुलेट करने के आपको जरूरत नहीं है इसमें क्या कह रहे है एक पीरिट ऑफ पैंडलोम का उसलेशन ऑफ सिंपल पैंडलोम उस्पेंड फॉप वह वह विच मुवस डाउन विदाउट फ्रिक्शन और इंगलेंट प्लेंड उसमझी जरा क्या सचुछिएंशन इसमें इस तरहीं सचुछिएंशन है कि एक इंगलें और स्मूद सर्फेस है तो ये नीचे की तरफ कितने एसलेशन से एसलेट कर रहा होगा जी साइन एलफा से एसलेट कर रहा होगा एलफा का एसलेशन और उसके अंदर एक पैंडलोम है वो पैंडलोम उसलेट कर रहा है उसके टाइम प्रिडिड के बारे में हमें बात करने है तो सबसे पहले मैं आपसे पुछूँगा कि उस box के अंदर effective gravity कितनी होगी तो उस box के अंदर effective gravity होगी g cos alpha क्यों होगी g cos alpha आराम से समझी देखिए इस pendulum पे इधर force लग रहा होगा mg cos alpha बढ़िया एक इधर लग रहा होगा mg sin alpha बढ़िया लेकिन अगर आप इसी pendulum box के अंदर बैठके देखोगे तो यह तो accelerating frame होगया तो इसमें acceleration के opposite direction में pseudo force लाएगा pseudo force होता है m into a और इसका acceleration खुद g sin alpha के बराबर है तो एकी value आप डालोगे g sin alpha तो यह mg sin alpha का pseudo force mg sin alpha का pseudo force इस mg sin alpha से क्या होगे cancel out तो जो effective gravity का force बचा वो mg cos alpha बचा है यानि effective जो gravity आई वो g cos alpha के बराबर आगे और अगर effective gravity gravity g cos alpha है तो time period तो आप तो आप तो लिख दो कि 2.0 root l by g effective and g effective is g cos alpha so your answer is 2.0 root l by 1 नहीं यह यह l है ठीक है इसको आप मान लीजे यह क्या है l है l l and l so it is l upon g cos alpha a part above of simple pendulum is displaced from its equilibrium position o to a position q which is at a height h above o ठीक है इस bob को हमने displaced किya q position तक कितने height पर है h height उसके बाद bob को हमने release कर दिया है assuming the mass of the bob to be m bob का mass हम कितना मान रहे है m ठीक and time period of oscillation is the 2 seconds time period 2 seconds the tension in the string when the bob passes through o उसे जब यह pass करेगी तो tension कितना होगा ठीक तो मुझे नहीं लगता के time period का इससे कोई connection होगा क्यों जब यह उसे pass करेगी तो उसके पास जो velocity होगी वो energy conservation से आएगी और वो under root 2gh के बराबर होगी और इस string में जो यहाँ पर tension होगा वो दो forces को balance कर रहा होगा एक तो नीचे की तरफ mg लग रहा होगा और एक centrifugal force लग रहा होगा mv square upon L तो हो सकता है length निकालने के लिए यह हमें कुछ जरूत पड़े देखते हैं time period की अगर रूसकता है जरूत पड़े तो जो tension आ जाएगा यह tension है time period नहीं है तो यह क्या है tension t0 कहतेता हूं मैं इसको tension है तो string में जो tension होगा वो किसके बराबर होगा mg plus mv square upon L और v square की value under root 2gh तो v square हो जाएगा 2g h के बराबर ठीक तो यह answer तो कहीं match करता हूं नजर नहीं आ रहा तो ऐसा करते हैं कि इसमें अब हम length L को जो है वो replace करने की कोशिश करते हैं कैसे करेंगे time period से time period का formula होगा 2.0 root L by G तो यहां से हम L by G की value निकाल सकते हैं तो यह 2 से 2 क्या हो जाएगा cancel out तो अगर हम square करें तो 1 is equal to हो जाएगा आपका pi square L upon G तो हमें चाहिए G upon L तो G upon L आपका pi square हो गया तो यह जो G upon L है इसकी जगे हम ले सकते हैं pi square तो यह आपका बंता नजर आ रहा है mg plus pi square times 2m h अभी भी settle होता हो नजर नहीं आ रहा है क्योंकि आपके तो यह पूरे under root के अंदर चल रही है ठीक है तो और भी फिर कुछ changes हमें करने पड़ेंगे अगर M हम common भी ले ले लेते हैं तो अभी आपका आ रहा है G plus pi square into 2h यह आ रहा है जबकि यहां जो options है उसमें pi square तो नहीं है heavy तो अंदर दिख रहा है तो मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि आपका answer G के terms में है IH के terms में है यह मैंने चेक कर लिया यह answer तो आपका जो tension आ रहा है वो आ रहा है M times M common ले सकते हो आप चाहो तो M times और अंदर बच्चे का G plus pi square into 2h तो यह आपका क्या बनेगा आपका tension तो इसमें E part बना के answer लिए कि यह सारे answer गलत है Two simple pendulum whose length are 100 cm and 121 cm are suspended side by side Their bobs are pulled together and then released ठीक है दोनों को extreme position तर खीचा हमने एक की length 100 cm एक की length 121 cm ठीक है एक छोटा है pendulum relatively और एक थोड़ा सा बड़ा है और इनको ऐसे extreme position तक छोड़ा और release कर दिया तो मैं आपसे कहता हूं कि अगर इसका time period T होगा तो इसका time period 1.1 T होगा तो अगर इसका time period 10 T होगा तो इसका time period 10 T होगा तो इसका time period 1.1 T अब हम क्या कर सकते हैं कि यह पूछ रहे हैं कि कितने minimum oscillation के बाद वो दोवारे से same phase में आ जाएंगे तो आप कुछ common sense लगा इस हो सकते हैं जैसे कि simple समय जैसे कि आपने मैंने कहा कि इसका time period 10 seconds ऐसी ऐसी माल लिया ठीक तो इसका time period होगा वो कितना आ जाएगा वो 11 seconds आ जाएगा कब क्यों आईगे वो एक जाएगे समझे 110 seconds के बाद 10 seconds वाले टाइम ने 11 जब कि 11 सेकंड वाले पेंडलों ने 10 SHM complete कर लिया होंगे तो 110 seconds के बाद यह दूबारे से कहां आजाएंगे आपके same phase में तो हमसे time निपूछा गया है time हम निकाल भी नहीं सकते हैं क्योंकि जब तक आपको और चीज़ें नहीं पता है, ठीक है, लेंथ वगएरा पता है, तो सारी वाली डाल के आप निकाल सकते हैं, लेकर हमसे तो सिर्फ यह पुछा गया है, कौन से pendulum, यह पुछा गया है, कि छोटे वाले, लोंगर, लोंगर वाले के, बड़ा वाले जो pendulum है, उसके कितने oscillation क है, और एकर time period 5ty4 है, same time पे mean position से start करते हैं, what will be the phase difference between them after the bigger pendulum has completed one oscillation, जब bigger pendulum ने one oscillation complete कर ले यह नहीं time आपका 5ty4 हो गया, यही तो है bigger pendulum का time period, तो वो तो एक oscillation complete करके अपनी original position पे हाँ वापिस आ जाएगा, लेकिन जो छोटा वाला होगा pendulum वो क्या करेगा, तो उसके लिए उस तो यह जाएगा, बापिस लोटके अपनी mean position पाएगा और ty4 और extra है तो अपने extreme position पाएगा, यानि इसके और इसके बीच में जो है, वो pi by 2 का phase difference आजाएगा, मैं फिर से दिखाता हूँ, आप समझी ज़रा डंग से, देखिए, एक है, एक छोटा pendulum है, और एक बड़ा pendulum है, तो यह 5ty4 में यह जाएगा, यहाँ लोटके आएगा, फिर इधर जाएगा और फिर वापिस mean position पाएगा, तो यह 5ty4 में यह करेगा, अब इसको पूछाँगे कि यह 5ty4 में क्या करेगा, इसका तो time period सिर्फ t था, तो यह कहेगा कि मैं आगे जाओंगा, वापिस लोटके आ यह अपने extreme पर आजाएगा, तो आप बताएगे, एक mean पर, एक extreme पर इन में कितने का phase difference होगा, तो phase difference होगा, pi by 2 का, so your answer is b part,